कि नमस्कार मैं हूँ गाहितरी गुप्ता और आप देख रहे हैं SPN 9 News और स्वागत है आप सभी दर्शकों का मेरे प्रोग्राम में बात करूंगी कट्वाकांड को लेकर कट्वाकांड में जिस तरह से आज फैसला आया है उस फैसले ने कही न कही लोगों को खुश करने का का कर दिया है एक तरफ जहां जम्मुकश्मी की पूर मुख्यमंतुई महभूवा मुक्ति और नैशनल कॉंफरेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने ट्वेट करके इस मामले पर अपनी खुशी वेक्ट की है और आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा देने की बात कही है और इस इससे संपुष्ट हो सकते हैं चलिं संपुष्ट की बात कर रही हूं खुशी की बात कर रही हूं नहीं चाहरे हैं दिपका ऐसरजावत कि अच्पिका फ़idas का जो केस लिया था और अज़कि पिरिदपक्ष इतना मजबूत नहीं था पैसे आर्थिक तौर पर फिर भी दिपिका ने उनका केस रहने का फैसला किया हला कि उन्हें भूट सी धंक्या मिली यहां तक कि दिपिका ने यह भी स्टेटमेंट दिया था कि उनका भी रेप हो सकता ह अब यह भी दिपिका ने किस तरह से संघर्श क्या पिरिदपक्ष केस लिया कोट में अपनी बाते रखी अपनी दलीरे रखी और पिरिदपक्ष के माबाप का कहीना का हारा बढ़ने की कोशिश के हाला कि 23 साल नवंबर में जो था पिरिदपक्ष ने उनसे अपना केस अब अब भी अवाला है तो वह शामिल थी कोट में और बहुत से वकील आया थे उन वकीलों में एक दिपिका भी ती जो इस पूरे केस को बहुत बारी की से सुन रही थी देख रही थी और समझ रही थी और दिपिका इस रजावत ने पहसला आने के बाद टुई के जरीए अब भी महिलाओं के लिए क्या परिवेश है हम बहुत बात करते हैं बेटी बचयो बेटी पड़ाओं बहुत बात करते हैं महिराओं को आगे लेकर ढ़ाओं महिनाएं Gomu दर्भाबन का सिराफ कि निधार की सुरक्षा की बात आती है तो श्यायद वहाँ पर सभी के-सभी दर्वाजे बंद हो जाते हैं क्योंकि एक अकेली मिला हमाई देश में शायद सर्वाइब नहीं कर सकती है और इस तरह कि स्थिती हर किसी यह हर मैं नहीं यह हर शायद जो मेरा प्रोग्राम देख रही हूगी महिला उन्हें खुद भी ऐसाथ का ऐसास होगा अगर वो सब्डिपेंडेंट भी हैं वो अपने अपना खुद खर्ट चलाती हैं अगर वो सिंगल मदर भी हैं फिर भी शायद कहीं न कहीं हमाई समाज में उनको उसने जरिये से नहीं देखा जाता है लेकिन फिर भी महिला किस तरह आगे बढ़ रही है मोटिवेट नहीं कर रही हूं एक समाज का एक पक्ष रख रही हूं कि हमां समाज किस तरह का रही है естतव है कि महिला अगर अपने हग की आवाज उठाती है कि अपने संगर्स क्रण जाती है कि महिला परिवार करते हैं ऐसे संगर्स नहीं कर पादे हैं दिपिका ने वो सब भी किया इतना केस संसेटिव था फिर वारोपियों के खिलाप गई उने अरोपियों के खिलाप पूरी इतहां सतहकिकाद की उन्हें जिस तरहां से पुरी केस को हैंडल किया वहागई एक काभिले तारीफ है कि इसला से महिला होने के ना पर एक वह सोशल उन्हें तरहां सीला सपने में अतासामाजी कारे ममस्कर्णाल संसेट काभि एक वहरव बातर आफनी परवड़ करना पर बाक ओदो शांका जया है थे बिर्दी को परने indi वास्ते शेट मारहा के नहीं ते बेटी की जान का भी खत्रा था इससलिए उने रेप और हत्या की धंकी तक मिल चुकी थी और धंकियों का तो यह आरम था कि लोग कहते थे कि केस आपने हाथ में लिया है उनके दिमाग में बात भूंती रहती थी कि वो लोग एक दिल उन्हें भी मार रहे और केस हाथ में दस म नहीं है बहुत सी बात है परिवार के इस दर तार-तार करने के लिए कुछ भी किया जा सकता है उन्हें दर लगा रहे था कि कभी कोई आकरों की घर में नार्कोटिक रख दे और ने फसा दे इसलिए भी वो अपने घर के तालूर बरवाजर को भी बंद करने के बात-बार- जाहां में आगे उनके दिलेरी जल्बे के हर किसी ने तारिफ की और सबसे भी बात तो है कि इससा धार्मी करन किया रहा था इस पुरे मसले का लेकिन यहां पर किस तरह से एक पक्ष दूसरे पक्ष कि वे आ गया तो यानि कि यह तो पॉसिटीव ही पॉसितिव ही सगारातम कि वे तो हुआ सरफ पॉसरे पारिफ ले जार थाटार्मी करन कि वे तो है तो हुआ पॉसरे लिख मेंगे हन एकि वे आर तो है जार दो है दो हैं अ